उत्तर भारत में भारी बारिश ने इस क्षेत्र को घुटनों पर ला दिया है, जिससे पिछले तीन दिनों में सैंतीस से अधिक लोगों की जान चली गई है। मौसम विभाग ने हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में और भारी बारिश की भविष्यवाणी की है। राष्ट्रीय राजधानी में यमुना का जलस्तर, जो सोमवार को खतरे के निशान 205.33 मीटर को पार कर गया था, आज सुबह 206.24 तक पहुँच गया। हरियाणा ने हथिनीकुंड बैराज से नदी में एक लाख क्यूसेक से ज्यादा पानी छोड़ा गया है, जिससे दिल्ली में बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। अधिकारियों ने कहा कि यमुना नदी उम्मीद से पहले खतरे के निशान को पार कर गई है। अनुमान लगाया गया था कि मंगलवार दोपहर तक ही यह खतरे के निशान को पार कर जाएगा। अधिकारियों ने बाढ़ की आशंका वाले निचले इलाकों से लोगों को निकालना शुरू कर दिया है। उन्हें शहर के विभिन्न हिस्सों में राहत शिविरों और सामुदायिक केंद्रों में स्थानांतरित किया जा रहा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने शहर में बारिश के कारण हुए जलभराव और यमुना के बढ़ते जलस्तर पर चर्चा के लिए एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की थी। विशेषज्ञों द्वारा की गई भविष्यवाणियों का हवाला देते हुए केजरीवाल ने कहा था, दिल्ली में बाढ़ की संभावना नहीं है। यमुना नदी का जलस्तर तेजी से ऊपर बढ़ रहा है। ऐसे में मुश्किल हालात से निपटने के लिए दिल्ली सरकार ने बाढ़ संभावित क्षेत्रों और यमुना के जलस्तर की निगरानी के लिए 16 नियंत्रण कक्ष स्थापित किए हैं। चूंकि भारी बारिश से लगभग पूरा उत्तर भारत प्रभावित है, इसलिए सेना और राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल ने प्रभावित राज्यों में राहत और बचाव अभियान तेज कर दिया है। देश के ज्यादातर राज्यों में कई नदियाँ उफान पर है। शहरों और कस्बों में कई सड़कें और इमारतें घुटनों तक पानी में डूबी हुई हैं। भारी बारिश से सबसे ज्यादा प्रभावित हिमाचल प्रदेश में सोमवार को मानसून के प्रकोप में कोई कमी नहीं आई। लगातार बारिश के कारण भूस्खलन और अचानक बाढ़ आई, जिससे घरों और सैकड़ों करोड़ रुपए की संपत्ति को नुकसान पहुँचा है।